नमस्कार, फल्मी बीट मैं आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ क्रोतिका वर्मा अब विदेशी रेसलर के पैर छूकर बोली राखी सावन बहन जी माफ कर दो मुझे बॉलिवुड में ड्रामा क्वीन के नाम से मशूर राखी सावन एक बार फिर सुर्खियों में है विदेशी रेसलर रेबल की पटखनी खाकर घायल हुई राखी सावन शुकरवार को फिर से हर्याना पहुंची और रेबल के साथ ही नजर आई राखी ने पहले कहा था कि वो हर्याना पहुंच कर रेबल को रिंग में फर से चुनौती देंगी लेकिन मीडिया के सामने ही राखी सावन ने रेबल से माफी मांग ली इस वीडियो को जना ध्यान से देखिए, देखिए कैसे रेबल के पैर पकड़ कर राखी ने उनसे माफी मागी है बता दे मौके पर रेसलर खली भी मौझूद थे, राखी के माफी मागने का वीडियो खली ने अपने फेस्बुक पेज से शुर किया है शुकरवार को हर्याना के करनाल में रेसलिंग का मुकाबला था और इस मुकाबल से पहले राखी करनाल पहुँची और रोजशो किया रोजशो को देखकर लोग उस वक चौक गए जब उन्होंने राखी सावंत और उन्हें पटकनी देने वाली रेबल को एक ही जीप में सवार देखा इसके बाद मीडिया के सामने ही रेबल के पैर छूते हुए राखी ने माफी मांगी और कहा कि वो मुझे बहुट डरा रही है बहन जी मुझे माफ कर दो हालकि इसके बाद राखी ने कहा कि रिंग के अंदर वो दोनों फाइटर है लेकिन यहाँ पर एक दूसरे की दोस्त है आपको बता दे कि रविवार कोहरियाना के पंचकुला में रिसलिंग का एक मैच चल रहा था जिसमें विदेशी रिसलर रेबल ने चुनौती दी कि अचानक रेबल ने राखी को उठा कर पटक दिया वहां मौझूद लोगों को काफी देर तक पता ही नहीं चला कि आखिर हुआ क्या है इसके बाद जब राखी दर से चिलाने लगी तो स्टाफ ने रिंग के अंदर जाकर राखी को उठाया और अस्पताल पहुंचाया पागल हो गई थी उसे पता नहीं है कि मैं बॉलिवुट से हूँ मैं तो रेसलर नहीं हूँ लेकिन मैं उससे बदला लेना चाहती हूँ मैं चाहती हूँ कि फोगट सिस्टर्स मेरा बदला ले राखी सावंत ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक और वीडियो को जिसमें वो इंटरनाशनल रेसलर खली के साथ नजर आई थी वीडियो में राखी सावंत ने कहा मैं कोई रेसलर थोड़ी हूँ मैं तो रिंग के अंदर डांस करने गई थी लेकिन वो रेसलर तो जैसे पगला गई मुझे जो चोट लगी है वो कोई पब्लिसिटी अनुश्री दत्ता ने राखी सावंत को पिटवाने के लिए रेबल को पैसे दिये थे एकॉर्डिंग डू राखी तनुश्री चाहती है कि वो बॉलिवुड में डांस ना कर सके वेल अब क्या सचाई है ये तो राखी ही जाने लेकिन हाल ये तो तह है कि जिस तरह से राख झालिवाने के लिए।